Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.Priyanka Yadav और आज हम बात करने वाले हैं वजाइनल DISCHARGE के बारे में। बहुत ज़्यादा ये क्वेरी आती है कि मुझे पूरा महीना DISCHARGE रहता है तो क्या ये abnormal है, मुझे ज़्यादा मात्रा में DISCHARGE आता है तो क्या ये दिक्कत है, उसमें मुझे मेडिसिन की ज़रूरत है, या मुझे DISCHARGE नहीं आता है पूरा महीना तो क्या मेरा ओव्यूलेशन होता होगा। तो यहाँ पर आपके पीरियड के फेजेस रहते हैं, जैसे पहले आ, आपका पंद्रह दिन होता है, फिर बाद में पंद्रह दिन, और पहले पंद्रह दिन के भी दो दिन रहते, पहले एक से सात और सात से पंद्रह। तो इस तरह से आपके हॉर्मोन्स जो रहेंगे F S H, L H, oestrogen, progesterone, ये सब हार्मोन मिलके आपके अंदर आपकी पूरी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसका रेगुलेशन करते हैं, यानी कि टाइम पे ओव्यूलेशन होना, अपने आप वहाँ पे रप्चर होना, इम्प्लांटेशन के लिए प्रोजेस्ट्रॉन। अब ये सब हॉर्मोन्स ऐसे रहते हैं जो आपके अंदर DISCHARGE होता है वो पूरा महीना बदलेगा। जैसे आपके हार्मोन की पीक चेंज होगी, हार्मोन बॉडी में बदलेगा, आपका DISCHARGE बदलेगा, तो DISCHARGE आपको पूरा महीना आएगा। तो ऐसा नहीं है कि DISCHARGE आ रहा है तो दिक्कत है। DISCHARGE का कैरेक्टर भी आज हम बताएंगे कि किस टाइम पे कैसा DISCHARGE आना ज़रूरी होता है और वो आना चाहिए, नहीं आता है तो क्या दिक्कत आती है और उसको सुधारने के लिए क्या करेंगे, वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। जैसे बिल्कुल DISCHARGE नहीं आता है तो कुछ टिप्स बताएंगे, वो करेंगे तो DISCHARGE हेल्दी हो जाएगा, क्योंकि हेल्दी DISCHARGE आपके हस्बैंड के स्पर्म को ऊपर फेलोपियन ट्यूब तक ले जाने के लिए ज़रूरी होता है। तो वहाँ पे DISCHARGE कौन सा कब होना चाहिए वो भी डिस्कस करेंगे। दूसरा, कौन सा ऐसा DISCHARGE होता है जो नहीं होना चाहिए, उसका कलर कैसा होना चाहिए, उसमें स्मेल कैसे आनी चाहिए, वो हर एक चीज़ आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ताकि उसमें आपको दिखे चेंजेस तो आप उस तरह से अपने डॉक्टर के साथ बात कर पाए कि मुझे इस तरह से दिक्कत हो रही है। क्योंकि यदि आपका DISCHARGE एक्रीड रहा, जनरली वजाइनल DISCHARGE नॉर्मल होता है, न्यूट्रल होता है, यदि आपको इन्फेक्शन होता है, एक्रीड DISCHARGE होता है आपको, तो वहाँ पर हस्बैंड के स्पर्म अंदर सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। वो जैसे ही आपके अंदर जाते हैं तुरंत मर जाते हैं, तो ऊपर फेलोपियन ट्यूब तक कैसे जाएंगे, pregnancy कैसे रुकेगी। तो DISCHARGE के चलते भी काफ़ी बार हमारे भी यहाँ पेशेंट आते हैं, हम उसको ये दवाई देते हैं, pregnancy conceive हो जाती है, तो DISCHARGE का नॉर्मल होना भी ज़रूरी होता है। तो आज हम वो पूरी बात डिस्कस करने वाले, कौन से टाइम पे कैसा DISCHARGE होना चाहिए और कौन से DISCHARGE में आपको मेडिसिन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो वीडियो आखिरी तक देखते रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, DISCHARGE किस टाइम पे कैसा होना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल, पूरे महीने में कैसा DISCHARGE होना नॉर्मल है, उसका कलर कैसा होना चाहिए। तो कलर ऑफ वाइट से लेकर मिल्की वाइट कलर का DISCHARGE नॉर्मल रहता है, पूरे महीने में उस कलर का DISCHARGE रहेगा।
यदि आपको येलो कलर का DISCHARGE आता है या ग्रीनिश DISCHARGE आता है तो बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन की निशानी है। तो यदि कलर में चेंज होता है तो भी आपको अपने डॉक्टर को तुरंत बोलना है। दूसरा आता है स्मेल। नॉर्मल स्मेल रहेगी DISCHARGE में, ऐसा नहीं है कि जीरो स्मेल, नॉर्मल आपकी एक स्मेल रहेगी जो हर एक लेडी को पता रहती है। लेकिन यदि उसमें फिशी स्मेल आती है या ऐसी स्मेल आती है कि पास वाले को भी पता चलता है, या आपको बार-बार पेंटी चेंज करनी पड़ती है, या जैसे आप यूरिन के लिए जाएंगे तुरंत ही बहुत ही एरोमेटिक स्मेल आती है, तो यदि आपकी स्मेल चेंज होती है तो भी वहाँ पर इन्फेक्शन होता है, ऐसा हम बोल सकते हैं। तीसरा आता है उसकी कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए। तो देखो, जब पहले पीरियड आपका खत्म होगा तब थोड़ा सा गाढ़ा DISCHARGE रहेगा वो, फिर जैसे ओव्यूलेशन नज़दीक आएगा वो गाढ़ा DISCHARGE में से थोड़ा सा पतला होगा और ट्रांसपेरेंट होगा। बाकी के दिनों में जो DISCHARGE होगा वो दही जैसा होगा, दही कैसे बिल्कुल चिकास नहीं होती है, वाइट कलर का भी रहता है लेकिन वो थोड़ा गाढ़ा रहता है। लेकिन जैसे जैसे ओव्यूलेशन नज़दीक आएगा या ओव्यूलेशन टाइम पे हम बात करें तो वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा DISCHARGE। यहाँ पे हम फोटो रख देंगे ताकि आपको पता चले, ट्रांसपेरेंट होगा। और यदि आपने अंडा खाया है तो एग वाइट कैसे होता है वैसे थोड़ा सा चिकना होगा, या फिर जेली जैसा, जेली जैसा चिकना पतला ट्रांसपेरेंट DISCHARGE होगा आपके ओव्यूलेशन टाइम पे। और यदि आप उसको उंगली में लेके इस तरह से खींचेंगे, वो स्पेसिफिक एक या दो दिन ही ऐसा रहेगा या फिर एक या दो घंटा रहेगा जैसा आपका हार्मोन। यदि आप उंगली में लेके खींचेंगे तो वो थ्रेड जैसा बन जाएगा, वो बीच में टूटेगा नहीं। या फिर हाथ में ऐसे करेंगे तो जेली जैसा होगा, बहुत ही चिकना होगा, वो ओव्यूलेशन पीरियड आपका चल रहा है। कभी-कभी आपका एएमएच हाई है या एएमएच बहुत ही लो है तो आपको वो ज़्यादा मात्रा में DISCHARGE नहीं आएगा, उसमें इतनी ज़्यादा चिकास नहीं रहेगी। तो छोटा सा एक सिम्टम है कि यदि जिस दिन आपका DISCHARGE है वो पेंटी लाइनर पे चिपकता है, पेंटी पे चिपकता है, चाहे थोड़ा ही सही लेकिन वो चिपकेगा, या फिर वो वहाँ पे छोटे-छोटे बॉल जैसे बन जाएंगे, तो उस टाइम पे आपका ओव्यूलेशन पीरियड चल रहा है वैसा आप मान सकते हैं। फिर वहाँ पे वो DISCHARGE जैसे ओव्यूलेशन खत्म होगा, कभी-कभी पूरा का पूरा DISCHARGE वहाँ पे बंद हो जाता है या थोड़ा सा पतला कभी-कभी पानी जैसा DISCHARGE आता रहेगा। फिर पीरियड के शुरुआती यानी कि पीरियड के लास्ट के चार पाँच दिन जब पीरियड आने वाला होता है तब वो फिर से दही जैसा गाढ़ा थोड़ा DISCHARGE आएगा। तो पीरियड के पहले पीरियड के बाद में वो गाढ़ा DISCHARGE होगा, ज़्यादा होगा। ओव्यूलेशन टाइम पे ट्रांसपेरेंट पतला चिकना DISCHARGE होगा, बाकी के टाइम पे white discharge ऐसे ही आएगा। यदि आपको DISCHARGE के साथ खुजली हो रही है नीचे के भाग में, कभी-कभी खुजली महीने में तीन चार दिन खुजली आ जाना, या फिर जब आपका DISCHARGE बढ़ता है पीरियड के एक दो दिन बाद, पीरियड के एक दो दिन पहले जब DISCHARGE बढ़ेगा तो खुजली थोड़ी सी आएगी, वो नॉर्मल है। लेकिन पूरे दिन खुजलाते रहने का मन करना, वहाँ पे दाने निकल आना, रेडनेस हो जाना, आपको बहुत ही ज़्यादा जलन होना, ये सब सिम्टम आते हैं तो वो इन्फेक्शन का सिम्टम है, तब आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत रहती है। दूसरा, वहाँ पे यदि रिलेशन रखते समय आपको दर्द होता है, रिलेशन के तुरंत बाद जलन होती है, तो वो भी इन्फेक्शन का एक सिम्टम है और वो वहाँ पे हस्बैंड का भी इन्फेक्शन का सिम्टम है। तो यहाँ पर यदि आपको इसमें से कोई सिम्टम आ रहा है, खुजली, इरिटेशन, जलन, दर्द होना, यूरिन बार बार आना, यूरिन में जलन होना, तो उसको इन्फेक्शन की निशानी मानी जाती है, तब ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। और कभी भी वजाइनल इन्फेक्शन आपको हो या यूरिन इन्फेक्शन है, हस्बैंड वाइफ दोनों के साथ में ट्रीटमेंट करना, ज़्यादातर मुझे बोला जाता है कि मेरा इन्फेक्शन ख़त्म नहीं होता, बार बार हो जाता है। उसका एक reason ये रहता है कि आपके आपके हस्बैंड की ट्रीटमेंट साथ में नहीं हुई होगी, आपको अकेले को तीन चार दिन की दवाई दे दी, रिलेशन रखेंगे फिर से इन्फेक्शन हो जाएगा। दोनों की एक ही दिन एक साथ ट्रीटमेंट चलना ज़रूरी है ताकि दोनों के अंदर से इन्फेक्शन खत्म हो जाए। हस्बैंड में सिम्टम आना ज़रूरी नहीं है, हस्बैंड में सिम्टम बहुत ही रेयर आते हैं। हस्बैंड के इन्फेक्शन के सिम्टम है प्राइवेट पार्ट की टिप पे दाने निकल आना, वाइट वाइट पपड़ी जम जाना या वहाँ पे क्रैक हो जाना, ये सिम्टम है जो जनरली उनमें इन्फेक्शन के दिखते हैं। यदि दोनों में से कोई भी सिम्टम दिख रहा है तो दोनों को साथ में ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है, तभी वहाँ से अंदर से ठीक होगा, हेल्दी DISCHARGE आपका तभी बनेगा और तभी pregnancy रुकेगी। यदि इस तरह के आपको कोई दिक्कत है तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हो, अंदर से आपकी इन्फेक्शन को ख़त्म करेगी और वहाँ पे pregnancy रुकने में भी दिक्कत आती है उसको भी ठीक करेगी। यदि बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो आपकी जो सर्विक्स रहती है, बच्चेदानी का मुख, वो भी नहीं खुल पाता है, तो उसकी भी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट देनी पड़ती है। यदि मुख ही नहीं खुलेगा तो स्पर्म ऊपर कैसे जाएगा? तो इस तरह से हर एक चीज़ पे डिटेल पे काम करते आराम से pregnancy conceive हो जाती है। तो यदि आपको pregnancy conceive होने में दिक्कत आ रही है, चाहे वो ए एम एच हाई है, लो है, ट्यूब बंद है, आपको हस्बैंड की रिपोर्ट में दिक्कत है या आपके अंदर कोई भी दिक्कत है, आपको सर्जरी आई यू आई भी बोला गया है तो उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ दिए गए नंबर पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, वहाँ पे मैसेज कीजिए, मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए। हमारे फीडबैक्स देख सकते हैं Instagram पे या फिर यूट्यूब पे कम्युनिटी टैब में, कितनी इजीली कितनी बड़ी बड़ी दिक्कतों में भी आराम से pregnancy conceive हो जाती है। तो बड़ा डिसीजन लेने से पहले आप वहाँ पे होम्योपैथी ट्राई कीजिए, तुरंत इजीली कंसीव हो जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो ऐसे ही मिलेंगे फिर नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।